अपनी अनूठी संस्कृति के लिए विख्यात जौनसार-बावर परगने में स्थानीय स्तर पर कई त्यौहार माने जाते हैं, जिनमें बूढ़ी दीवाली, बिस्सू के साथ ही एक माह तक मनाया जाने वाला माघ मरोज पर्व प्रमुख है। माघ मरोज पर्व की शुरुआत हनोल के कायलू मंदिर में चुरांच का बकरा कटने से होती है। अगर आप जौनसार-बावर से हो तो इस जानकारी को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि ये जानकारी सभी लोगों तक पहुंचे। और आगे बढ़ने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी जानकारियां आपको मिलती रहे। जनजातीय क्षेत्र जौनसार-बावर की सभी उन्तासी खतों में इन दिनों नौ जनवरी से माघ मरोज त्योहार परपंरागत तरीके से मनाया जा रहा है। एक माह तक चलने वाले इस त्योहार में घर घर में मेहमान नवाजी का दौर चलेगा। इसमें रिश्तेदारों की खूब खातिरदारी की जाती है। खुशहाली और सामाजिक समरसता के प्रतीक माघ मरोज त्योहार मनाने के पीछे किरमिर राक्षस के आतंक से जुड़ी घटना बताई जाती है। यह त्योहार मनाने के पीछे किरमिर राक्षस के आतंक से जुड़ी कहानी बताई जाती है। क्षेत्र के बड़े बुजुर्गों की माने तो सैकड़ों वर्ष पहले जौनसार-बावर और हिमाचल सीमा के बीच बहने वाली टोंस नदी को पहले कर्मनाशा नदी कहते थे, जिसका नाम बाद में टोंस पड़ा। कहा जाता है कि सैकड़ों साल पहले कर्मनाशा नदी में किरमिर नामक राक्षस का वास हुआ करता था। समूचे इलाके में इस राक्षस का जबरदस्त आतंक था। नरभक्षी कहे जाने वाले किरमिर राक्षस को हर दिन एक मानव बलि अनिवार्य रूप से चाहिए होती थी। मानव कल्याण के लिए मैदरत निवासी हुना भाट नामक व्यक्ति ने कुल्लू कश्मीर के सरोवर ताल के पास कठोर तपस्या कर चार भाई बाशिक, बोठा, पवासी व चालदा महासू देवता को हनोल मैंद्रत थान में लाए। मान्यता है छब्बीस तारीख को पौष मास की रात महासू देवता के सबसे पराक्रमी वीर यानी सेनापति कयलू महाराज ने किरमिर राक्षस का वध किया था। राक्षस का खात्मा होने की सूचना से समूचे इलाके में खुशी की लहर दौड़ पड़ी और लोगों ने घर घर बकरे काट कर जश्न मनाया। कहते हैं तभी से क्षेत्रवासी हर साल पौष मास में माघ मरोज का जश्न पूरे एक माह तक परपंरागत अंदाज में नाच गाने के साथ मनाते हैं। बकरे के दिल पर मामा का हक। माघ मरोज में काटे गए बकरे के दिल पर सिर्फ मामा का हक होता है। जौनसार में मेहमान नवाजी में मामा का स्थान सबसे ऊपर है। परिवार के लोग ससुराल में ब्याही बेटी का हिस्सा लेकर उसके घर भी जाते हैं, जिससे बेटी का जुड़ाव मायके से हमेशा बना रहे। बेटी का हिस्सा ससुराल में नहीं पहुंचाने से रिश्तेदारी टूट जाती है। क्या कहते हैं बड़े बुजुर्ग, जहां जहां भी महासू देवता की मान्यता है वहां सभी लोग हर साल माघ मरोज त्योहार का जश्न परंपरागत अंदाज में मनाते हैं।